गुड मॉर्निंग चिल्ड्रन आज की हिंदी की क्लास में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है और मैं उम्मीद करती हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे और खूब हेल्दी होंगे और घर पे होंगे, सेफ़ होंगे और खूब पढ़ाई कर रहे होंगे, राइट? तो एक बार फिर से आज की हिंदी की इस क्लास में आपको मैं अक्षर को लिखना सिखाऊंगी, ठीक है? अक्षर को लाइन में कैसे लिखते हैं, ठीक है? ऑलरेडी मैंने आपको सिखा दिया है आ, आ, स्वर सिखा दिया है छोटा आर से अनार से आहा तक, और उसके बाद हमने फाइव व्यंजन कर लिए हैं, क ख ग घ अंग। अब उसके आगे मैं सिखाऊंगी, लेकिन उससे पहले फिर से हम लोग अपनी ये बुक उठाएंगे और हम लोग एक बार फिर से अक्षरों को पहचानेंगे और सीखेंगे, ठीक है? और मेरे पीछे आप लोग बोल सकते हैं या मेरे साथ बोल सकते हैं। वर्ण ज्ञान की ये पुस्तक है आपकी और इसमें सारे अक्षर दिए हुए हैं, ओके? ये है छोटा से, छोटा से अनार। What is this? छोटा से अनार, बड़ा से आम। छोटा से अनार ताज़ा खाओ, सेहत बिगड़ी हुई बनाओ। बड़ा से आम सुहाता है, इसका रंग लुभाता है। छोटी से इमली, ये है छोटी से इमली और ये है बड़ी से ईख। छोटी से इमली खट्टी खट्टी, खाती इसको प्यारी बेटी। बड़ी से ईख खेत में उगती, गप्पू जी को अच्छी लगती। ये है छोटा उसे उल्लू, छोटा उसे उल्लू, बड़ा उसे ऊन। ऊ से उल्लू होता है, वो पूरे दिन सोता है। बड़ा उसे उल्लू, बड़ा उसे ऊन ठंडी में भाती, इससे स्वेटर बुनती स्वाति। यह है री से ऋषि, री से ऋषि, ए से एड़ी। री से ऋषि ज्ञानी कहलाते, जिसको हम सब शीश नवाते। ए से एड़ी चुप गई सुई, उई बाबा उई, उई बाबा उई। ये है ऐसे ऐनक, ऐसे ऐनक, ऐसे ऐनक पहने नानी, हमें सुनाती नई कहानी। ओ से ओखली, ओ से ओखली पढ़े जमाल, पीस मसाला करे धमाल। औ से औरत, औ से औरत प्यारी प्यारी, रखती सुंदर न्यारी न्यारी। अंग से अंगूर, अंग से होता है अंगूर, जिसको खाते हैं लंगूर। आहा आहा खाली ने शोर मचाया, जो कर आया जो कर आया। अब ये है व्यंजन। क से कमल, ख से खरगोश। क से कमल फूल है प्यारा, कितना सुंदर कितना न्यारा। ख से है खरगोश कहा कहलाता, उसका रंग सफ़ेद सुहाता।
यह है ग से गमला, ग से गमला, घ से घर। ग से होता है गमला, फूल नहीं तोड़ो कमला। घ से घर प्यारा प्यारा है, रंगा हुआ सुंदर न्यारा है। अंगा खाली से मत घबराओ, हरी सब्जियां हर दिन खाओ। ओके, तो यहाँ तक हम लोग ने लिखना सीख लिया था, यस ना? हम लोग ने क ख ग घ अंग, ठीक है। और आज मैम ये दो अ, अ, आपको व्यंजन सिखाएंगी या, या अक्षर सिखाएंगी। ये है च से चम्मच। ये क्या है? च से चम्मच, छ से छाता। फिर से बोलो, च से चम्मच, छ से छाता। च से चम्मच खरीद लाओ, इससे खीर गपागप खाओ। फिर से, च से चम्मच, च से चम्मच खरीद लाओ, इससे खीर गपागप खाओ। छ से छाता, छ से छतरी प्यारी प्यारी, रंग बिरंगी न्यारी न्यारी। छ से छतरी प्यारी प्यारी, रंग बिरंगी न्यारी न्यारी। सो ये है च से चम्मच और छ से छाता। अब आज मैम आपको कैसे लाइन पे ये दो अक्षर लिखना है वो मैम सिखाएंगी। ओके चिल्ड्रन, सो जल्दी से आप अपनी कॉपी और पेंसिल निकाल लेंगे ताकि हम लोग जल्दी से इसको लिख सकें। ओके चिल्ड्रन, राइट। सो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले हमारा काम है कि हम क्या करते हैं, डेट लिखते हैं, राइट ना। सो आज कौन सी डेट है, which date is today? Today is twenty six of August, twenty six of August. तो हम लिखेंगे two six twenty six dot eight dot two zero twenty. Okay, can you see it children, is it visible? आपको दिखाई दे रहा है ना? ये है twenty six dot eight dot twenty. Okay, और यहाँ पे आप लिखेंगे सी डब्ल्यू। क्या है ये? C W. Okay, class work. तो हमने सिखाया आपको च से चम्मच कैसे लिखना है। बहुत ध्यान से देखेंगे कि ये वन टू, ये वन टू, ये टू लाइंस में लिखेंगे। ओके, तो आप सबसे बीच में से ऐसे स्टार्ट करेंगे, आप छोटी सी स्लीपिंग लाइन बनाएंगे, उसके बाद सेमी, सी बनाते थे ना आप सेमी सर्कल, उसी तरीके से आप यहीं से आप ऐसे सी की तरह बनाएंगे, लेकिन पूरा सी नहीं बनाना है। उसके बाद इसको आप ऊपर लेके जाएंगे और वहीं से इसी लाइन को वापस नीचे ले आएंगे। पहले ऊपर जाएंगे, टच करेंगे फर्स्ट लाइन को, फिर उसी लाइन को वापस नीचे बिना पेंसिल उठाए आप इस, अ, सेकेंड लाइन पे आएंगे और यहाँ पे स्टॉप। ओके, और ऊपर स्लीपिंग लाइन में आप ऐसे करके ये ऊपर लाइन, फर्स्ट लाइन में आप ऐसे करके स्लीपिंग लाइन बना देंगे। फाइन चिल्ड्रन, ठीक है। फिर से ध्यान से देखेंगे, च से चम्मच बहुत ध्यान से लिखेंगे, ठीक है। ओके, तो फिर से ये, ये लाइन फर्स्ट लाइन और second line, first line second line आप लीव कर देंगे, छोड़ देंगे। और आप फिर इधर थर्ड लाइन पे आइए, क्या करेंगे, छोटा सा स्लीपिंग लाइन बनाएंगे, फिर सेमी सर्कल बनाते हुए आप इसको ऊपर लेके जाएंगे इस लाइन को, फिर इसी लाइन को नीचे वापस ले आएंगे बिना पेंसिल उठाए, और ये इसको बंद कर देंगे। फाइन, ओके। और ऐसे नहीं बनाना है आपको बिल्कुल भी। कुछ बच्चे ऐसे करके ऐसे करके ऐसे बना दे, this is wrong, ठीक है। ध्यान से देखेंगे कैसे मैम बना रही है, राइट। फिर से देखेंगे, ये लाइन छोड़ेंगे और ये लाइन छोड़ के फिर से बनाएंगे। तो सबसे पहले आपको बीच में, बिल्कुल बीच में आप ऐसे करके स्लीपिंग लाइन बनाएंगे, फिर इसको सेमी सर्कल बनाया, फिर इसी सेमी सर्कल को बिना पेंसिल उठाए ऊपर वाली लाइन में टच करेंगे, फिर इसी लाइन को वापस ले आएंगे, नीचे वाली लाइन पे टच करेंगे। ये बन गया च से चम्मच, च से चम्मच। यहाँ मैम चम्मच बना दे जल्दी से, ये है च से चम्मच। फाइन, ठीक है, गॉट it ना चिल्ड्रन। आप बिल्कुल भी गलत वैसे नहीं बनाएंगे, बहुत ध्यान से बनाएंगे, इसकी तरह बिल्कुल नहीं बनाना। और इसको ऐसे टच भी नहीं करना यहाँ नीचे ऐसे, this is also wrong, okay. इस तरीके से भी ये नीचे लाइन में टच नहीं होना चाहिए, this is right. One second, see, leave this line, leave this line, ये दोनों लाइन छोड़ के, के फिर से देखिए मैम लिख रही हैं, sleeping line, then make a semi circle, और इसी सेमी सर्कल को आप ऊपर लेके जाएंगे, फिर इसी लाइन पे नीचे ले आएंगे, ये बन गया। और ऊपर से इसको बंद कर देंगे स्लीपिंग लाइन से। सो ये बन गया च से चम्मच, च से चम्मच, ओके। फिर च से चम्मच के बाद क्या आता है, छ से छतरी। छ से छतरी बहुत ध्यान से देखेंगे कैसे मैम लिख रही हैं, ओके। तो फर्स्ट लाइन से फिर आप छोटा सा स्लीपिंग लाइन बनाएंगे, फिर ये सेमी सर्कल, फिर बिना पेंसिल उठाए फिर एक और सेमी सर्कल, और इसको लंबा ले जाएंगे और ऊपर ले जाएंगे और पूरा टच नहीं करेंगे ऊपर वाली लाइन में, और इसको यहीं से नीचे घुमा के वापस। ये बन गया छ से छाता, छ से छतरी या छ से छाता, ये है छ से छतरी।
Fine, okay, again see, two line छोड़ेंगे, वन टू, फिर यहाँ से आप छोटा सा स्लीपिंग लाइन बनाते हुए सेमी सर्कल, फिर एक और सेमी सर्कल, और इसी को ऊपर ले जाके और इसको वापस ले आएंगे। ये बन गया छ से छाता। और ये ऐसे नहीं बनाना है आपको, ये रॉन्ग है। फाइन, ठीक है। और ये भी रॉन्ग होता है, ये भी रॉन्ग होता है। ओके, ऐसे भी नहीं बनाना है जैसे मैम ने बनाया है, ठीक है। ऐसे ही सुंदर सुंदर बनाएंगे। फाइन, और खूब प्रैक्टिस करेंगे घर में। फिर से ये लाइन छोड़ेंगे, first line, second line, two line छोड़ के फिर बनाएंगे। देखिए मैम कैसे बना रही है, स्लीपिंग लाइन, फिर सेमी सर्कल, फिर एक और सेमी सर्कल, और इसी को ऊपर ले जाके फिर ऊपर लाइन में बिना टच किए फिर वापस ले आएंगे। ये बन गया छ से छाता, छ से छतरी। अगेन फाइन, ये बन गया छ से छतरी। ये है छ से चम्मच, छ से छतरी। So children, so this is the way, correct way of doing this. ये सही तरीका है कैसे लाइन में लिखना है। बहुत ध्यान से, ये दोनों अक्षर टू लाइंस के ही अंदर होंगे। ओके, आप थ्री लाइंस में ऐसे बड़ा बड़ा नहीं लिखेंगे लाइक this, नहीं, this is wrong. सिर्फ टू लाइंस के अंदर, ये और ये लाइन टू लाइंस के अंदर ही लिखेंगे। ओके, थ्री लाइन के अंदर नहीं लिखेंगे। बहुत ध्यान से नीटली ये सारा वर्क करेंगे जैसे मैम ने समझाया। मैं आपको पीपीटी भी भेज दूंगी, तो उसको देख के बहुत अच्छा अच्छा सुंदर सुंदर अपनी कॉपी में करेंगे। और कौन सी कॉपी में करेंगे, I hope now आप, आप पहचान रहे होंगे कॉपी को। ये आप करेंगे M H one copy, Hindi one copy में ऐसे ही सुंदर काम करेंगे। Okay children, I hope you have understood. God bless you children.